हमें सच्ची भक्ति कैसे मिलेगी, इस बात को समझाते हुए नारद भक्ति सूत्र की व्याख्या करते हुए पूज्य स्वामी श्री अखंडानंद सरस्वती जी महाराज कहते हैं कि अब भक्ति की प्राप्ति का मुख्य साधन बतलाते हैं, क्योंकि समाज व्यवहार में रहते हुए भगवत गुण अनुवाद के श्रवण तथा कीर्तन में श्रद्धा एवं रुचि स्वतः नहीं हुआ करती, वह भी सत्पुरुषों के संग तथा उनकी कृपा से ही होती है। नारद जी लिखते हैं कि मुख्यतस्तु महत् कृपयैव भगवत कृपालेशाद्वा, अर्थात मुख्य रूप से तो सच्ची भक्ति की प्राप्ति महापुरुषों की कृपा से होती है अथवा भगवान की कृपा के लेश मात्र से होती है। जीवन में भक्ति आने का मुख्य साधन महापुरुष की कृपा ही है, क्योंकि जिसके पास धन है वह धनी हो तो किसी को धन देगा। इसी प्रकार प्रेमी ही प्रेम दे सकता है। भक्त ने भगवान के समीप जाकर प्रार्थना की, मुझे प्रेम प्रदान करें। भगवान बोले, भैया मैं तो स्वयं प्रेम का भिखारी हूं, मैं प्रेम कहां से दूंगा? प्रेम के जो धनी हैं तुम उनके पास जाओ। जड़ भरत ने राजा रहुगण को उपदेश देते हुए कहा कि रहुगण, यह न तो तपस्या से प्राप्त होता है, न यज्ञ करने से, घर द्वार का त्याग करने से भी नहीं, और वेदों का अध्ययन करने से भी नहीं, जल, अग्नि, सूर्य आदि किसी देवता की आराधना से भी नहीं। महापुरुषों की चरण धूलि में लोट-पोट हुए बिना यह प्राप्त नहीं होता। धर्म, योग, ज्ञान आदि दूसरे साधनों में साधक का बल, साधक का प्रयत्न काम देता है, किंतु भक्ति में जीव की प्रधानता नहीं है। पुरुष से जो भजन कीर्तन होता है वह भी उसका प्रयत्न नहीं है, वह तो भगवान करा लेते हैं। सेवा तब होती है जब सेवक में सेवा करने की रुचि हो और जिसकी सेवा करनी है वह सेवा लेना स्वीकार करे। या तो स्वामी स्वयं सेवा लेना स्वीकार करे अथवा स्वामी की सेवा करने वाला कोई सेवक तुमको अपने साथ रख ले।
महापुरुष जब कहते हैं कि आओ तुम भगवान की सेवा करो, तब भगवान की सेवा करने की इच्छा चित्त में होती है। सेवा के बिना चित्त बहुत व्याकुल होता है, सेवा न करने में पीड़ा होती है। तब तुम्हारे कष्ट, तुम्हारी व्याकुलता को देखकर भगवान द्रवित होते हैं और तुम्हें अपनी सेवा देते हैं। महापुरुष प्रेरणा देकर भगवान की सेवा में लगाते हैं। भगवान को स्वयं सेवा की आवश्यकता नहीं है, उन्होंने तो अपने आप को अपने भक्तों को दे दिया है। भक्त जैसे रखें वैसे वे रहें। अतः उन भक्तों की, सेवकों की कृपा हो, वे सेवा पद्धति बतलाएं तो भगवत सेवा मिल सकती है। महापुरुष की कृपा प्राप्ति सुलभ है, क्योंकि वे प्रत्यक्ष हैं। उन महापुरुषों में से किसी के चित्त में करुणा आ गई कि यह जन्म मरण तथा संसार के दुख में फंसा प्राणी है, इसका जीवन नष्ट हो रहा है, यह शरीर भगवत प्राप्ति के लिए है, परमानंद सुख को उपलब्ध करने के लिए है, जो व्यर्थ नष्ट कर रहे हैं हम। यह देखकर महापुरुष दयालु हो जाएं। जैसे हम भूखे या रोगी को देखकर दयालु हो उठते हैं, हमारे मन में भूखे को देखकर भोजन देने, नंगे को देखकर वस्त्र देने तथा रोगी को देखकर उसकी चिकित्सा करने कराने की इच्छा होती है। ऐसे ही हमारी अवस्था देखकर किसी संत के चित्त में दया आ जाए और वे कृपा करके हमें भगवान के सम्मुख कर दें, तब भगवान की भक्ति, उनकी सेवा प्राप्त हो। इंद्रपुत्र जयंत की जो कथा है वह रामचरितमानस में आती है। वह श्री राम के बल की परीक्षा करने गया था। श्री राम उस समय स्फटिक शिला पर श्री जानकी जी की गोद में सिर रखकर सो रहे थे। काक का रूप बनकर जयंत आया। उसने पंजे तथा चोंच से सीता जी पर चोट की। श्री जानकी जी के शरीर से रक्त बिंदु गिरे तो श्री राम जाग उठे। उन्होंने उस काक के ऊपर ब्रह्मास्त्र का मंत्र पढ़कर एक तिनके को बाण की भांति फेंक दिया। वह बाण कौवे के पीछे लग गया। जयंत अपना रूप बनाकर अपने पिता इंद्र के पास गया, ब्रह्मा जी के पास गया, कैलाश में शंकर जी के पास गया, किंतु किसी ने उन्हें शरण नहीं दी। व्याकुल जयंत भागा जा रहा था। देवर्षि नारद की उस पर दृष्टि पड़ गई। उसकी अवस्था देखकर देवर्षि को दया आ गई। उन्होंने उसे श्री राम की ही शरण में जाने का उपदेश दिया। भय व्याकुल जयंत श्री राम के चरणों में जाकर गिर पड़ा और कहने लगा, त्राही त्राही, तब भी भय से अपने पीछे आते ब्रह्मास्त्र को ही देख रहा था। इसलिए जब वह गिरकर मूर्छित हुआ तो उसका मुख पीछे और पैर श्री राम की ओर थे। वह विमुख था, अतः श्री राम चुपचाप देखते रह गए। पर दयामयी श्री जगन माता जानकी जी की दृष्टि उस पर पड़ी। उन्होंने उठकर उसे उठाया और उसका सिर प्रभु के चरणों में रख दिया। तब प्रभु ने उस पर कृपा की। इसी प्रकार जब महापुरुष संसारी प्राणी को दुखी देखते हैं, तब उन्हें दया आ जाती है। महात्मा को किसी से कुछ नहीं चाहिए, पर पड़ोसी के घर आग लग जाए तो हम चुप नहीं बैठ पाते। इसी प्रकार किसी भी दुखी के सम्मुख आने पर महापुरुष कृपा ही करते हैं। श्री चैतन्य महाप्रभु जब पुरी से वृंदावन की यात्रा पर निकले, तब वे स्वभाव से प्रेम विभोर होकर कीर्तन करते चलते थे। उनके संकीर्तन की ध्वनि सुनकर पशु पक्षी, हिरन हाथी, शेर चीते भी नाचने लगते और अपनी भाषा में कीर्तन करने लगते। उन पशु पक्षियों के भी शरीर में रोमांच होने लगता, उनके नेत्रों में भी अश्रु झरने लगते। महाप्रभु पशु पक्षियों में कुछ कीर्तन का प्रचार नहीं कर रहे थे, वे तो प्रेम विभोर होकर कीर्तन एवं नृत्य कर रहे थे। भक्त के हृदय में सदा भावचंद का उदय रहता है, उसकी चंद्रिका छिटकती रहती है। नारद जी आगे कहते हैं, भगवत कृपा लेशाद्वा, कि भगवान की कृपा तो देखो अनंत है, अपार है। भगवान की समस्त शक्तियों में उनकी कृपा शक्ति सर्वोपरि है। जैसे सूर्य प्रकाश देने के लिए कोई प्रयास नहीं करता, प्रकाश करना उसका स्वभाव है, वैसे ही भगवान का स्वरूप कृपा करना है। वह सर्वज्ञ क्या जो भूले हुए को मार्ग न बताए, उसके सर्वशक्तिमान होने से क्या लाभ यदि वह दुखी का दुख दूर न करता हो। प्रभुत्व का प्रयोजन ही दीनों का पालन करना है और भगवान का तो स्वरूप प्रकाश देना है, वैसे ही ईश्वर का स्वभाव कृपा करना है। यहाँ यह प्रश्न उठता है कि जब ईश्वर का स्वभाव कृपा करना है और वह सर्वज्ञ है, हमारी स्थिति को जानता है तथा सर्वशक्तिमान है, सब कुछ कर सकता है, तब हम पर विपत्ति कष्ट क्यों आते हैं? इस बात को समझाए कोई। देखो, माता बच्चे को स्नान कराती है, उसे साबुन लगाती है। यद्यपि बच्चा उस समय बड़ा रोता है, कष्ट अनुभव करता है, किंतु माता की कृपा ही है स्नान करवाने में। डॉक्टर रोगी के फोड़े को चीरता है, उस समय रोगी को बड़ा कष्ट होता है, पर फोड़े को चीरने में डॉक्टर की कृपा ही है। इसी प्रकार ईश्वर की भी कृपा है जीव को शुद्ध करने के लिए, उसके मैल को दूर करने के लिए, उसके विषैले फोड़े को निकाल देने के लिए। ईश्वर कभी-कभी कष्ट विपत्ति के रूप में कृपा करता है। संसार के लोग बच्चे हैं, अज्ञानी हैं, अतः वे ईश्वर की कृपा को पहचानते नहीं हैं। जिनकी दृष्टि शुद्ध है वे ईश्वर की कृपा को पहचानते हैं। एक महात्मा दृष्टांत दिया करते थे इस संबंध में। एक सज्जन हीरे की खदान से एक हीरा ले आए। उस समय वह हीरा मैला था और बेडोल था। उन्होंने उसकी घिसाई करवाई, उसमें छिद्र करवाया। हीरा बहुत दुखी हुआ, बड़ा रोया कि यह मनुष्य बड़ा क्रूर है, मैं इसका क्या बिगाड़ रहा था। चुपचाप शांति से मिट्टी में दबा सो रहा था ना। यह अन्यायी मुझे सताने में, पीड़ा देने में लगा है। अब मेरे अंग अंग काटता है, घिसवाता है, मेरा हृदय विद्ध कर दिया इसने। इस प्रकार हीरा रोता रहा, कोसता रहा। उस पर चमक लाई गई और स्वर्ण सूत्र में पिरोकर उसे भगवान की मूर्ति के कंठ में पहनाया गया। अब हीरा चौंका, अरे मैं कितना मूर्ख था। मैं जिन्हें क्रूर अन्यायी कहता था वे तो महापुरुष हैं। उन्होंने मुझ पर अहेतु की कृपा की। वे तो मुझे उज्जवल करके भगवान का कंठाभरण बनाने का प्रयत्न कर रहे थे और मैं उन्हें कोस रहा था। मेरा यह सौभाग्य, यह अभ्युदय है कि मैं भगवान के कंठ का भूषण हूं। सब लोग मेरी प्रशंसा करते हैं। यह तो उन महापुरुष की कृपा का ही फल है। एक बार संतों की एक सभा बैठी। एक घड़े में गंगाजल लाकर संतों को पीने के लिए रखा गया। किसी ने कहा कि यह घड़ा कितना सौभाग्यशाली है कि इसमें रखा जल संतों की प्यास दूर करेगा। यह संत महापुरुषों की सेवा में लगकर धन्य हो जाएगा। घड़े ने यह सुना तो मन में बोला, मेरा जीवन धन्य है, मैं सौभाग्यशाली हूं। इस बात का मुझे तो आज पता लगा। इस सौभाग्य का मुझे पहले कहां पता था। जब कुम्हार ने पृथ्वी में से काट काट कर मिट्टी के टुकड़े किए, मुझे कितनी पीड़ा हुई, मैं कितना रोया, कितना निर्दय लगा वह कुम्हार मुझे।
फिर उसने मिट्टी को जल में भिगोया और पैरों से रोंधा। उस समय भी मुझे बड़ा क्रूर लगा वो। मैं रोता रहा, मैं रोता ही रहा और कोसता रहा उसे। जब उसने मुझे चाक पर चढ़ाकर चक्कर खिलाए, धागे से मुझे काटा, थापियों से मेरा अंग अंग पीट डाला और मुझे धूप में सुखाता रहा, उस समय तो मुझे वह साक्षात यमराज लगा। जब उसने मुझे भट्टी में डालकर पकाना शुरू किया, तब मेरी पीड़ा का अंत नहीं था। आमे से निकलने पर भी छुट्टी नहीं मिली। बाजार में लाया गया और जो आता वही मुझे ठोंक ठोंक कर देखता। वे सब मुझे उस कुम्हार जैसे ही क्रूर लगते थे। वह कुम्हार महापुरुष था। उसने मुझ पर अपार कृपा की और उसकी कृपा से मैं सौभाग्यशाली हो गया हूँ। यह पता तो मुझे आज लगा है। इसी प्रकार ज्वर में, रोग में, अपमान में, धन नाश में, स्वजन वियोग में, मृत्यु में ईश्वर की कृपा वर्षा हो रही है। सब पर सब समय ईश्वर की कृपा अनंत अजस्र धारा के रूप में उतर रही है। वह तो सूर्य की किरणों की भांति तुम पर वर्तमान है। तुमने उसे देखने का प्रयास ही नहीं किया। ईश्वर की कृपा तो तुम पर सदा सर्वदा है, किंतु तुम उस पर ध्यान नहीं देते हो। ईश्वर ने तो गेहूँ बनाया, चावल बनाया, अनेक प्रकार के भोजन बनाए तुम्हारे लिए, और उन भोजनों को पचाने की तुम में शक्ति दी। तुमने कभी ईश्वर की उस कृपा को देखा ही नहीं, तो ईश्वर का क्या दोष है उसमें? अतएव जब महापुरुष कृपा करते हैं तब ईश्वर की कृपा देखने की शक्ति हम में आती है। भगवान की कृपा हमारे समीप भगवान नाम बनकर, भगवान की मूर्ति बनकर, भगवत कथा बनकर और महापुरुष का संग बनकर आती है। इनमें भी महापुरुष का संग सर्वोपरि है। स्वयं भगवान श्रीमद् भागवत महापुराण में कहते हैं, मुझे योग, ज्ञान अथवा धर्म अपने में रोक नहीं पाता। न जप तप तपस्या त्याग, न ईष्ट और न ईष्ट न पूर्त मुझे रोक पाते हैं। व्रत, यज्ञ, वेद अध्ययन, तीर्थाटन और यम नियम के पालन से मैं उतना वश में नहीं होता जैसा कि सब आसक्तियों को दूर करने वाले सत्संग से मैं वश में हो जाता हूँ। भगवान सत्संग से मिलते हैं, उनकी भक्ति सत्संग से मिलती है। सत्संग मिलता है, दूसरे संग छूट जाते हैं। भोगियों का संग करोगे तो तुम्हारे मन में धन की कामना होगी, किंतु महापुरुषों के संग से भगवत प्राप्ति होगी, भगवान की सच्ची भक्ति प्राप्त होगी।
सबसे महान भगवान है। उन भगवान से जिसने अपने मन को एक कर दिया, वह महापुरुष है। अतएव महापुरुष का संग प्राप्त हो तो भक्ति अपने आप प्राप्त हो जाएगी। या भगवान की अहेतुकी कृपा जो समस्त प्राणियों पर निरंतर वर्षा के समान झर रही है, उसके लेश मात्र होने पर, एक अंश होने पर भी हमारे हृदय में भक्ति प्रस्फुटित होती है। हमारे हृदय में सच्ची भक्ति का अपार झरना बहने लगता है।